जब उन्होंने अंतरराश्ट्री राजनीती पर अपना शोदगरंथ हिंदी में लिखने की जिद्ध ठानी थी, तब भी उनको लेकर संसत में खुब चर्चा हुई. लगातार चर्चा हुई और बहस हुई और आखिर में वो जीते और अंतराश्ट्री शोदगरंत हिंदी में लिखे जाने लगे तब उस वक्त इतना विवाद हुआ था कि उनको स्कूल आफ इंटरनेशनल स्टडी से निसकाश्टित तक कर दिया गया था एक बार फिर वो पाकिस्तान गए और भारत के सबसे कटर दुश्मन माने जाने वाले हाफिस सईस से उन्होंने मुलाकात की उनकी इस मुलाकात को लेकर फिर एक बार इस तरह का विवाद हुआ कि न केवल संसद में उसकी लगातार चर्चा होती रही बलकि देश के तमाम टेलिविजन चैनलों पर भी उनके साक्षादकार उनकी बाच्चीत दिखाई दिने लगी और जिन तेवरों के साथ उन्होंने अपनी बात रखी और प्रतिकार किया उसी से हमें पता लगता है कि हम बात कर रहे हैं सबसे पहले तो हम यह जानना चाहेंगे कि चुकि अब वो सारा विवाद उस तरीके से चर्चा में नहीं है बहुत हद तक शांत हो चुका है आखिर ऐसा क्या हुआ था आपकी हाफिस सहीज से उस मुलाकात को लेकर आपको क्या लगता है क्या मुख्य कारण रहा क्या भारत के सबसे बड़े दुश्मन आतनगवादी से मिलाए केवल इस वजह से विवाद हो गया उस मुलाकात को लेकर कोई साक्षातकार तुरंद शाया नहीं हो पाया उस वजह से विवाद हुआ या कि इसके पीछे कोई और कारण थे मैं समझता हूँ कि इसके पीछे कारण हमारे पत्रकार बंधों के मन में जो एक जिग्यासा का भाव रहता है उसकी उत्कटता है उसका अख सिम्यत परवाह है कि जैसे ही उनों ने हाफिज सईद के साथ मेरा फोटो देखा है ये एक दम दंग रहना है ये कैसे कि जिसके माचे पर साट करौन रुपे का परुषका रखा हुआ है जिसके वुरुद आठाठ सो नो नो सो पेश के डोजियर तैयार किये लिए सेउक्तराज संधन जिसे विश्व अपराजी भोशित कर रखा है उससे एक पत्रकार और वो भी हिंदी का और जिसको कोई जानता नही हिंदी के पत्रकारों की इस्थिती ये है कि अंग्रेजी के पत्रकार और टीवी चैनल के नए लगते वो पढ़ते लिखते तो है इसलिए उनको यही लगा कि अंजान बुढ़ा पत्रकार केसे जाके मिला हाफिस सहीद से क्या इसको नरिंदर मोदी ने भेजा है क्या इसको ISI ने भेजा है क्या इसको CIA ने भेजा है ये प्रश्म बिल सवाल मेंने रखा है और बहुत एहम सवाल है लेकिन जहां तक इस मुलाकात को हम वापिस उसी परिप्रेट्श में जाकर देखें कि एक ऐसा व्यक्ति जिसको हम हमारे देश का सबसे बड़ा दुश्मन मान रहे हैं हम पाकिस्तान से लगातार मांग कर रहे हैं कि आप उनके कि खिलाफ कारवाई नी करतकता कही ने कहीं देश में ये घोड़ा उस बात लेकिस नहीं मेरे ख्याल से ये सब प्रश्न तों बात करें जो पहला एक जो धक्का लोगों को लगा और लोगों को कुछशनी लगा हो पत्रकारों को लगा और मैंने आपको बताया कि उसमें ज् प्रव बड़े भारत के दुश्वन से यहाद में कैसे मिली है आपको यह लगता है कि वह क्यों नहीं मिल पाए और आप क्यों मिली है है वुस्एन हम नहीं कर्वना में यह हम होते तो पता नहीं क्या करें और देखिए, कई नामी, गिरामी, अंग्रेजी पत्रकारों में, पत्रकार नहीं कहता हूं को, विज्वल मीडिया वाले कहता हूं, उन्होंने पाकिस्तान जो जाते रहते हैं, कई वार कोशिस की उससे मिलें, लेकिन नहीं मिल सकते हैं, यहां तक मेरा सभाव, आप कह रहे है कि मैं कौन हूं और क्या करता हूं, तो उनको लगता है, यह बहुत मावली बात है, हाफिस से क्या है, हाफिस से हजार गुना अधिक खतरनाक लो, जिन्होंने सोवेत सामराजी को धुस्त करें, पंदरह हजार वेल इक्योट, सोवेत सोजरों को मार गिराया है, यानि किसका अधिक नाम ले रहा हूं, गुलबदीन हिक्मत है, गुरान अधिन रभाली, सयाफ, मुझददवी, इन सब लोगों से आज से 35-40 साल पहले पेशावर की जंगलों में मिल चुका हूं, मिल ही नहीं हूं, उनके साथ 2-3-3 घंटे वारता हैं कि, उनके टेप, अभी तक मेरे पास सुरक्षित हैं, और वो वारता हैं हिंदी में, लेखवाला के तोर पर, नवहर टायंस में, धर्मयूग में, दिनमान में, सारे अख़वारों प्रकाशित हैं, यह बहुत अहम बात है वैदिक जी, कई लोगों ने यह सवाल भी खड़ा किया, कि आप एक पत्रकार के र आपके पास हैं, इस मुलाकात का ऐसा कोई ब्यारा तुरंट सामने क्यों नहीं आया है, हाँ, उसका कारण यह है, कि मैं वहां से जब लोटा है, तो पाकिस्तान में बेटकर ही, मैं बराबर अपनी मुलाकातों के बारे में लेख लिख लिख रहा है, कोई जरूर नहीं ही, हर मुलाका चपने लाया है, पिछले 55-60 साल के मेरे पत्रकारिता के अन्हों, ऐसी दर्जनों बहुत महतुपूर्ण समझे जाने वाली मुलाकाते हुई, जिन में से कुछ नहीं लिकाता है, जो बड़े-बड़े नहीं था है, वो मुलाकात के अवसर का उप्यों समय काटने के लिए करते हैं, तर हाफिस सईसे मुलाकात तो ऐसी चीज थी, जो सब उच सुकता से देखते हैं, तुरंथ हाथ हो आते लेते हैं, लेकिन मेरे लिए हाफिस सईसे भी ज़्यादा मुलाकाते हैं पाकिस्तान में हुई हैं, और वो भी उस हफ्ते डिड़ हफ्ते तक मैंने लिए लिए क्योंकि उसके पहले जो मुलाकाते हो रही थी, वो सब में उनके बारे में लेख लिखता जा रहा था, तीन-चार लेख मेरे चप्ट पे थी, चोथा लेख मैं लिखने वाला था मिया नवाज शरीफ से जो मेरी लंबी बात्री प्रतान मंत्री से और उनके अब बताता हूं, हाफिस सायद से मेरी मुलाखा सबसे आखिर हो जिस 2 जुलाइक को मैं भारता है, वो दिन सुबह होई, और हाफिस सायद के बाद में इस ऐरपोर्ट के रास्ते में, सिर्फ एक वेक्ति से मिला हूँ, उनका नाम बोलने की जबरत नहीं है, बोड़े प्रस और बहुत भारत के साथ सेकार की वकालत करते हैं, तो पांच मिनिट मैंने का अच्छा में आखिया होता हूँ जाओंगा एरपोर्ट के रास्ते में, और मुश्किल से 5-7 मिनिट बस गया हूँ, हाथ मिलाया, बेठे हैं, और कुछ चाय काफी उन्होंने शायद पेश की थी पी या नहीं पी, जल्दवाजी इतनी थी, तो मैं उस मुलाकात के बारे में यह बाद में लिखने वाला था, इस भी जो इंडिया टीवी के रजाशर्मा है, उनका मुझे फोना है, क्योंकि मेरे पास छुपाने के लिए कुछ नहीं था, जो भी मुझसे पूस्ता था, पुराने आतनक्वादी, जो कि अफगानिस्ताने थे अफगान, उनसे भी बात हुई, बरुटिस्तान के कई नेता हूं से मिला, तो मेरे भी में नाम गिना दी है, तो हाफिस सही के नाम की तो मुझे बड़ी बात लगी कि हाफिस से मिलाक कुल मैंने बटबा किला डा दिया तो उसने का आप हाफिस सही से मिले थे आज हाफिस सही पर हमें एक बड़ा फीचर कर रहे हैं तो आपको इंटर्व्यू करने तो कैसा रहे हैं मैंने का ठीक रहे हैं जो कुछ मेरी बात हुई अगर वो पूछना चाहते हैं तो मैं सब बता दूँ तो थोड़ी देर बाद बीच में कोई आदमी हाथ में कुछ केमरा एमरा लिये घूम रहा था तो अगर फोटो होगा तो मैं मंगवाता हूं तो उसी दिन मैंने उसको फोन किया रहे को दो तीन बजे के करें उसने पांच-छे बजे मुझे कहा कि अंकल मैं पूस्ता हूं अगर फोटो मिल जाए तो रजस्षर्मा को कई एंकर एसने जो उनके मुखाबले शुद्पत्रकाजिता की दर्श्टी से मैं नहीं समझता कि उनकी वेसी प्रतिष्ठा है लेकिन वो अपने आपको समझते हैं कि पूरे देश को वही चाला है उनको बहुत धक्का दो है कि रजस्षर्मा को ये श्रेक कैसे मिल गया कि उसमें वेदिग और हाफिस सहित का फोटो भी आपने चाले मोस्ट एक्स्कूजिव बहुत एहम बात कह रहे हैं यहां वेदिक जी कि इतना बड़ा जो विवाद हुआ है देश के एक बड़े दुश्मन और आतंगवादी को लेकर उसकी जड़ में पत्रका मुझे लगता है बातचीत का जो आप मानते हैं यह कितना सच है इसके पीछे क्या है वेदिक जी दिल्ली में पत्रकारों से बात करते रहते हैं वो है लेकिन यह अगर ऐसा है तो दुखद है लेकिन यह ज़रूर जानना चाहूंगा जो मेरे सवाल का दूसरा हिस्सा था कि बात हो रही थी कि यह ट्रैक टू डिप्लोमेसी है आप पाकिस्तान में जितने लोगों से इसलिए आफ ज्यादा दिन रुखे आपके साथ डेलिगेशन में जो लोग गए थे वो बाकी लोग बापिस आ गए तो क्या हाफिस सहीद की मुलाकार भी उस ट्रैक टू डुपलम के ट्रैक सुपर वन हो जाता है पर्दान मंत्री मिले विदेश मंत्री मिले उससे भी ज्यादा महतुपून हो जाता है किसी पतरकार का किसी ऐसे वेक्ति से मिलना जो बहुत विवादास पर और जो बहुत दूरला जी ट्रैक वन से भी सुपर ट्रैक वन हो जाता है इसमें म मुझे तो कोई डर हैं पागिस्तान में खुलयाम बोलता हूं जिसे भालक में बोलता हूं मैंने वहां के आतंक वाजियों पर काफी बर्क बर्पा थी तो अचानक मैंने देखा कि एक दाड़ी वाला कोई आदमी आया और वो कहने लगा आप गलत हैं तो मैंने का कि क्या गलती मैंने की कौन सा तर गलती आप मुझे समझाएं वो दलील में देके आपकी बात काट वहीं यह मैंने कहा उसके बात फिर उसने दो तीन बात के बोले और गया होगी स्क्रीविस तो मैंने का यह दाड़ी वाले सर्जन कौन है तो बोले हाफिज सेद मैंने का कौन हाफिज अचा मनलब आपकी एक मुझेड पहले हो चुकी है पहले टीवी पहले हो चुकी है तो मैंने का उनको उसको हाफिज सेद को आप बुलाईगे मैं पूछना चाहता हूं से क्यों उसने एक है तो बोले वो तो अब कहीं उनकी तकरीर है वो चले गए बात आई गई गई होगी अबकी बार एक जुलाई की शाम को जब कई पत्रकार मेरे पास बैठे थे तो आतंक वार पर वहाँ युद्ध चल रहा है ऐसकर पाकिसान में अभ्यान चल रहा है बड़ा अभारत में उसकी ज़्यादा चर्चा नहीं तो खोदी तरस्त है लेकिन वो फूल टाइम वार है बस अब अर्बों रुपे रोच खर्च हो रहे हैं करोड़ों रुपे रोच खर्च हो रहे हैं अर्बों रुपे खर्च कर चुके हैं साथ लाख से ज्यादा रोग विस्थापित हो गए हैं वजिरिस्तान से पर ये बसमासुर उनी का तो पैदा क्या है है यह मैंने कहा मां मैंने कहा कि यह आतंकवाद मिया के जूती मिया के से पढ़ रही है और मैंने का ये भी पूरी तरह से नहीं पढ़ रही है हो यह रहा है कि आपकी जूतिय हमारे सिर्वी पढ़ रही है हामिद करजे के सिर्वी पढ़ रही है मैं इनका आप सिर्व अपने आतंकवादियों से डील कर रहे हैं मैं आपके इस आतंकवाद विरोध को सरनवा हूँगा अगर यह आतंकवाद विरोध अफगानिस्तान के व प्रालाय विरदी आतांकवादी में आतांकवादूर में को अधूरी वियुद्टा your वहांत Priz एक Çारी को इसा वहांते हैं तो असमोन है वह llकाने सब्गत से अब दूढ़त। आपको पुरूरी नहीं ऊच्छा करें लेतना बेराल है कि आप लोलत नहीं मुझा केgeons कि आप भारत विरोधी आतंकवादियों का बार बार जिप्र करते हैं, कौन हैं, उसके भाई हैं, उसके भाई हैं, वो सारे टटे हुए हमारे खिलाफ, और जब आप यहां उनको खजड़ते हो, आपके खिलाफ की हुए आतंकवाद से हैं, तो भाग के अवेनिस्तान में आप सबका सफाया करो, तो मैं मानूगा कि आपका यह आतंकवाद की दुरूप एक सुनिश्चिय, जनुवीर यूद है, तो बोले आप हाफिस सही से मिले, मैंने का मिला तो नहीं हूँ, लेकिन शायद पिछले सार वो टीवी भी मेरे सार टकरा गी, टकरा गी, तो बोले आ जहर उनके दिमाग में इतना भरा हुआ है, मैं सब जानना चाहता हूँ, तो आपको यह बता दो, कि जिस हाफिस सहीद पर 60 करोर रुपए का इनाम है, जो हाफिस सहीद 20 लाग की फोर्ज के बावजूद हमारी सुरक्षित है, और जिस हाफिस सहीद को दुरलब मानते हैं, कोई पकंड नी सकता है, ना यूएन ना अमेरिका ना भारत ना पाकिस्तान की सकता है, वो हाफिस सहीद उसी तरह से खुलयाम घूंता है, लाहोर इस्लाबाद पे शाओर ने, जैसी कि आप और में घूंते हैं भारत, हर पत्रकार को वो सुलब है, कम से कम मैं समझता हूँ क कि लाहोर के 500-700 पत्रकारों के पास उसका सीधा नंबर है, फट से वो तीनो चारो ललके जो वेटे थे, सब ने अपना-पना फोन उठाया मिलाना शुल कर दिया, एक ललके ने मुसे का, लाइन पहल, मेरे बात हो रही है, तो सुबह का थाइम मिन का, देखो सुबह मेरा प् तो उनका, वो साथ बेजेगा के रहे है, मैं का ठीक, साथ बेजेगा ठीक, एंटा आदा एंटा बात होगी, वहां से में होई एड़ा चला जाओ, ठीक, फोन रख दिया, मैं पिर उनसे पूछो, कि वो मुझे जानते है, कि मुझे जब बात करे, तो ये नहीं समझे कि मैं क कोई एक रिपोर्टर हूँ और वो जो कुछ कह रहे है, उसको रिपोर्ट करने आए, मैं उनका, मैं खुल के बात करना चाहता हूँ, तो फिर दुवारा पून की आता हूँ, हाँ मैं डॉक्टर वेडिक को जानता हूँ, और उनके लेख पड़ता हूँ रोज, मेरे लेख पाकिस्तान के चैनल मुझे जनरली बहुत कवरेज देते हैं, अफगानिस्तान की भी बहुत कवरेज देते हैं, चीन जाता हूँ, तो चीन में, चीन का जो दुनिया का सबसे बड़ा चैनल है, CCT, उसने आज तक मेरे अलाव भारत के किसी विदेश मंतरी का भी इंट्र्व पर दुनिया के चुने हूए लोगों का इंट्रिवी करता है, उसने पांस साल पहने मेरा पूरा कॉन हंटे का इंट्र्वी उसने पर साइब को जानता था, तो मैंने देखा की वहाँ पर जैसे ही मैं उतरा हूँ, मैं समझता था कि वो किसी एक बहुत ही सुरक्शित इस्थ मवाले में गया, तो देखा है भाइर लगा हुआ हो ऐंक abstract वार थने वह कि थाइर भादा ? मैंहें तो बाइर। एक भाइर भाद दो न्मियाण को लगाता हुआ इतने जाज साह गया फासरा दिन पहले मियां बेसे पु scientifically कि दिनो चाहें था तो बड़ा यहां मामला बड़ा खतरनात है और मैं बिना किसी सुरक्षा कि यहां पहुंचिया हूँ लेकिन मेरे का कोई बात की आगया हूँ तो आगया हूँ डटना चाहिए अंदर जैसे ही मैं कार में से उत्रा तो मेरे कार काफी दूर पार्क करागी बात में में सोचाओ तो दूर क्यों पार करे दूरू करे उसको वे डर होगा कि यह बम रख़ तो लार आगा है कार C.I.E.E.E.N.E.E.C.E.S.E.S.E.E.E.S.E.E.E.E.C.E.E.E.E.E.D.E.E.E.E.S.E.E.E.E.E.C.E.E.'sE.E.E.C.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.. मुझे पुर्बाइक कि अब मज़े घिए है लगा मुझे मिलने के लिए बुलाया इसमें तो मैं ये मशिन ज्ञन वाले खड़ रखे हैं केर वो दो मेशिन जन वाले मुझे ले गए, जूहा देखा एक फिर चार पांच मेशिन जन्जन वाले खाड़ुजू अंदर मिठादिया। पाकिस्तान में प्राया लोगों के खर काफी सजे सजाय हुग तो मिड्ल क्लास और अपर मिड्ल क्लास के लोगों तो मुझे लगा कि यह शायद मेरा अपमान करने के लिए इठाया है तो मेरे मन में हुआ कि मैंने क्यों आचानक बोल दिया कि हा मिलेगे फिर वो बंदुक वारों को देखके मुझे लग रहा था कि दूए तो बेठें एक तना उसारा दोचारा में उसके बाद जो बादचीत शुरूर धीरे धीरे भी वो सारा इंट्रव्य तो छपा है सारा क्या काफी छपाया उसमुश्श्चा आपने खुदा लेख लिखके भी बताया है उस बादचीत की बारे किया फिर भी मैं जानना चाहता हूं कि आपने जो सवाल उनसे मुलाकात के पहले तैय किये थे कि भे आपने क्यों किया भारत पर ऐसा हमला क्यों किया भारत के खिलाफ आप क्यों है और इस तरह की साजीशें करने के बाद भी आप खुलेहाम पाकिस्तान में गूम रहे हैं इसका मदलब पाकिस्तान की सरकार का भी आपको सनक्षाने क्या यह सारे सवाल आपने किये उससे? आपने मेरे इंटर्वियू में देखे नहीं किया? उसका क्या मैं जानना चाहता हूँ यहां कि क्या जवाब था? मогरणां समय सारे सवाल किये. और सबसे बड़ी बात है हमें हाफिस सेouत की इमानदारी को दाक देगा कि जब हमारे चैनल में उसको निट्रव transgender आप में हमारी चारफाज चैनल में चनाया है आप में भी ने साफ mêmes इसा नहीं कि उसने पढ़ लिया या उसको देखके सारी बात बनाई उसने अपनी बात किता, इससे कि उसने पीध उसने कियो हम लागा उसने मुझे कहा कि नहीं, मैंने उसे कहा कि आप जिहाद-ए-आकBar के इसे अनल कि जाते से चीहाद-ए-आकबर के साज़ जिहाद Deswegen मैंने उससे कहा कि मैंने अफगानिस्तान पे भीज़ी किया है, मुस्लिम देशों में बरसों से रहा हूँ, पजात साल से अध्यम कर रहा हूँ और मैंने का जिहाद-e-कबर का मतलब होता है काम, प्रोध, मद, लोग, मौ, इन पांचो वासनाओं पर काभू पादा है मैंने का इसमें थाफ़दूत के लिए कहा जगी हिंसा के लिए कहा जगी कहा इसमें कहा है कि बेखशूलों के अध्या करोद कि तो थोड़ा सा आश्चरि हो आए कि मैंने ये बात, एक हिंदू, भारत से आया हूँ, और चुम मैं ये कह रहा हूँ तो बोले, नहीं नहीं सर, इतने उसने सम्मान पूरोगों से बात की, बोले सर, नहीं नहीं, मैंने कौन सा दुर्म किया, मैंने तो कभी, मुझे पता ही कि बंबई में क्या हुआ है, मुझे तो दो गंटे बार जो चलने लगा, तो लोगों ने बताया कि बंबई में कुछ हु अगर तुमको पता नहीं है तो ये United Nations के इतने अफसे इतने विद्वान लोग जिन्होंने तुमारे खिलाफ डॉक्यमेंट उपस्तित किया है सब ने जो इतनी चीज़ ने तयार कि यह सब जूटी है, सब बेवकूफ है, बोले बिलकुल जूटी है, मिलका कैसे जूटी है, तो बोले आप देखिए, कि पैसों के खातिर, कि आसिफ जनदारी सरकार को पैसे मिल जाए, इसलिए उनके हो मिनिस्टर रह्मान मलिक में मुझे मुझे जबरदस्ते के रफ़तार करें, अमरीकेों खुश करने के लिए, उनसे करोड डॉलर लेने के लिए, और देखिए, लाहोर के हाई कोट ने मुझे बरी करें, और उस कोट में घंटों बहस चलती रही, और मेरे वकील को बाहर निकाल दिया, आउन जज़ों, बोले ज आई कोट नहीं, सुप्रीम कोट पर गया फैसला, दुमारा मुझे गिरफ्तार कर लिया गया, और सुप्रीम कोट नहीं मेरे पक्षम फैसला दिया, मैंने का देखो हम अब देखो, एक बार सुना कोई, की अदालतों के फैसले हमेशा सहीर हो, और वो नेतिक हो, ये जरूर मैंने का हमारे ये बोफर्स के बारे में कोई फैसलास लगे है, लिए सब को पता है क्या हुआ है, मैंने का मैं मानता हूँ कि अल्ला की अदालत से बड़ी दुनिया में कोई अदालत है, और मैंने का आपके अंदर का दिल क्या कहता है, अंतक करन क्या कहता है, वो सब से बड इनको दो अधारन, मिनका देखो भाई, दो अधारन एक है अंगुली माद का, जो जाता था उसका सिर काट देता था, और उसकी अंगुलीयां काट के उसकी मालाय माला की गलें पर भागवान बुद्ध ने कहा, उनको कहा बुद्ध कि आप मज्जाई उधार, अध्या कर अंगुली माद में प्राह्षिद की अख बहुति है, महात माद, मिनका डूसरा रतनाकर नरथमुनी गए, रतनाकर दाखुनी मांकी हतेयाए कोशिस की, नरथमुनी डरहें नहीं उनकी कर अभी इजाता है और उसको संग्या था महार यजब है और उसने गाराहाईय पर कोर्ट किस की थी, उनका कोर्ट तो पाकिस्तान की थी, और कोर्ट आदमियों की है, मिनिपुलेट किये जाते हैं यह इनका आप अपने अंतकरण की तलाश की हैं, और उसके आधार पर या तो प्रैश्ची की है, और इससे भी बड़ी आपकी अगर हिम्मत हो, जुरूत हो तो हमारे बंबै के बेकसुल लोक मारे नदे हैं, उनके परिवार वालों के सांगे जाके कहिए, आपको जो सजा देना है मुझे देना, मुझे से एक जुरूत हो गया, यह मैने किया है, उसके लिए मैंदे यह बात आपने कही है, यह सारी रेकौर्ड पर है, जो मेंने और मुझे आप इंडिया बुलाईए ताकि उन लोगों से मैं मिलू और एक मेरी तक्रीर कराईए मैं उनको बताओं कि मैं बिल्कुल निर्दोर हूँ, मैं बेकजूर हूँ, इसमें मेरा कोई हाथ नहीं है मने नहीं है, पूर में बुला गांट फा Nowak does. मुझें मैं बने न ह्यां और निर्द्मॉधी तो आप क्या करेंगे। मुझा और स्क्रीच काहते हूँ,其實 अरिद्द्ध के और दो में बात पर मतिमें और श्क्रीच के यह आखेंगे। यह कहना धार, व आप मतरूं के यह व्यो मैं यहान नरेंद्र मौदी को और राहुड़ है कि आफ है। वह हमारे महमान holy क्योंकि वह हमारे मुस्लिमों की रवायत तो आप जानती ही है बहुत अच्छी तरह कि हम महमान-नवास कितने पर अपने महमानों का कीतना एतराम करतें आधर करतें यहां आरके करीब बास और.. तुस तंज में कई ओो इभी बात? दाहोर, तिप्ली जैसी गर्मी होती, कई बर यहां सीप ज़्यादा गूए, तो छोड़ने मुझे बाहर आया, तो मैं रहे तो मुझे लगा कि मोहले में जाएगा मुझे छोड़ने, काज में दूर पाग थी तो लोग वेखेंगे वेखेंगे, तो मुझे ज़्यादा प्रच मेरे कोहनी बहात लगा के साहरा दिन लगा, मैंने कहा कि हाफिज जी, आप उसे जवान है, वेखेंगे खुब ताकत है, आप फिकर मत कीजिए, आप मुझे साहरा मत दीजिए, मैं अपने आप गड़ जाएगा, ये पूरी मुलाकत का, ने बहुत सी बात है, वो सब मैंने अ पर उसकी फूटेज देखते हैं, वो सब में हिंदुस्तान को अपना दुश्मन बताता है, कहता है कि यहां पर हिंदुस्तान के खिलाफ जिहाद लड़ना है, और हिंदुस्तान के खिलाफ ही बयान बाजी तमाम करता है, तो फिर वो हिंदुस्तान के खिलाफ विचार है, भावनाये हैं और उसको भलकाने में उसकी भूमी का उसस्पष्ट होती है और ऐसा व्यक्ति एक ऐसा आदमी जो तमाम हिंदुस्तान के खिलाफ आतंगबाद को पना दे रहा है उसकी सुरक्षा जो आपने भी बयान दिया उसके मताबिक जो वहाँ पर प्रधानमंद्री की जादा है उतने बड़े तो ये अच्छी बात है कि आप उन तमाम बेरियरों को पार करके तमाम उन बंदुगों के साए में भी उस ऐसे आदमी से मिलके आए लेकिन ये तो पाकिस्तान की तरफ एक बड़ा इशारा है और क्या आपकी इस मुलाकात के जो विवाद हो गया उ उसकी जो भूमी का है वो साबित होती है और बहुत मजबूती से साबित होती है तो क्या बलकि इसको पाकिस्तान के खिलाफ एक बड़े सबूत की रूप में नहीं इस्तेमाल किया जाना था बिलकुल ये आपने बहुत अच्छी बात ही और मैं समझता हूई जैदीव जी आ आप शेव पत्रकार पहले सेगड़ों पत्रकारों ने इंट्रीव किया जा आ आपने ये सबसे मुरिक बात है ये तो प्रूफ लेके आये हैं सबसे मुरिक बात है कि उसको कजानमंत्री से जादा सुरक्षा आपने दे रिए बच्चे-बच्चे के पास उसका नम बर तो और क्या प्रूफ चाहिए हो गसाब हमारे पास था वो सारे बयान दे चुका है आपने सबसे मुलिक पास तो इसको फुटेज बना के इसको पत्रकारों ने कहा कि मुझे नरेंदर मोदी ने बेजा है और जो बात फेल हो गई हाई कमिशनर ने वहां से कहा हमको पते नहीं क कि वहां पाकिस्तान में थे तो मैंने संपर्गी नहीं किया हुझे जूरूर क्या है तो फिर कहले के आई एस आई नहीं बेजा है अरे भई मिया नवाज शरी और आसिप जड़दारी पिसले साल मई में गया था आसिप जड़दारी राश्पती थे उन्होंने मेरे लिए कर उन्होंने मुझे एक सिंधी शॉल बेट कि मुझे सिंधी टोपी पहने दो घंटे मुझसे बार कि बेन अजीर जी मेरी बहुत जिगरी दोस्त है दुबाई में भी एक्सम मेरे घर आया करती जिया मेरे वेसाइट पर फोटो दी आपके अफगानिस्तान और पाकिस्तान में इस बात पर फोकस कर दिया गया कि डॉक्टर वेद प्रताफवेदी भारत के सबसे बड़े दुश्मन से क्यों मिला है और क्या उनको मोदी ने भेजा था या वो खुद एक पत्रकार के रूप में मिलने गए इन सवालों पर बहुत बहस हो गई मुझे लगता है क्या उसके ताकत इस रूप में स्थापित होती है कि ऐसा नहीं कि आप विमान लेके आओगे हमारी इमारतों को ढढ़ा के चले जाओगा हम चुपचाप सेहन करें एक पुरुशार्थ होता एक रास्वेका उस पुरुशार्थ के तोर पर हमें भी दिखाना चाहिए कि हम अपने किश्मनों से मुकाबला तो क्या आप से किसी एजनसी ने बात की इस मुलाकात को लेके तो यह दुरुभाग यह है कि इस मुलाकात से जो इंटेलिजन्स इंपुट मिलना चाहिए था इंदुस्तान को वो नहीं किया गया आप बता रहे हैं कि एक बात मैं कहता हो कि मैं उनको दोशदी देता हूँ क्योंकि मेरे पार छुपाने के लिए कुछ है अप जेसे मित्रों ने जो अस्वस्त पतर्गारइता करते हैं और जो अस्वस्थ पत्रगारी करते हैं उन्हों नहीं विद्यश का भला किया है उन्हों ने मुझसे इतने आड़े तिर्छे कि उसको लेके टेली विजन पर तीन दिन तक इतनी बहस हुई है कि मुलाकात क्यों हुई क्या पत्रगार के तौर पर गये थे और तमाम इलजाम भी लगे उसमें हम इसलिए नहीं पढ़ेंगे उसके बहुत बहस हुई है और उसको लेके जो मैं जानना चाहता था वो मैंने भ विचारधारा से जुड़े हुए है और आरेसेस के आदमी है राहूल गांधी ने जो कि कभी बोलते नहीं है बहुत कम मुद्धों पर बोलते हैं लेकिन उन्होंने तक यह आप पर आरोप लगाया लेकिन आपकी इतनी करीबी के आरोपों के बावजूद संसद में सुश्म सुराज ने और अरून जेटली ने जो बयान दिये थे क्या आपको लगता है कि मतलब जो उटनीती है उसके स्तर पर तो ठीक है कि किसी भी आतंगवादी से भारत के किसी नागरिक की मुलाकात को जायज नहीं ठहराय जा सकता लेकिन भारतिय जनता पारटी से आपके जो रि । चिया है ने बैठा कि भरिचना की। उनका कड़े शख्दों में भचना की। चो यह कहना है तो जी mound हुख के लिय पत्रकार है ने般 को सब से मिलने के सब्सक्ता है और उनके मिलने का विशेश महत है। लेकिन जम उनने देहा कि इस से भी मिप्स Cr znak नहीं हो रहा है तो मैंने उनसे कहा पत्रकारों से उसकी बाद कि सुष्मार स्वराज मेरी छोटी बेहन के लिए इससे बढ़िया तरीका क्या था क्यों मेरी भेट की वर्सना करता है और उन जो जेटली ने कहा कि इत वस अड्वेंचर डिप्लोमेटिक मिस अड्वेंचर तो जेटली भी क्या खरेविचा रहा है वो कैसे इन लोगों को चुप कराता है पर कहीं भी एक प्रतिशत भी वैदिक जी हम आज ऑन दरिकॉर्ड यह बात कर रहे हैं एक प्रतिशत भी कोई सच्चाई है कि आप कि इस मुलाकात के पीछे सरकार की भी कोई भूमिका थी या सरक शामिल थी या सरकार की जानकरी में यह मुलाकात थी आपने सरकार को कभी नहीं बताया कि आप यह मिलने जाने हैं देखिए इसमें क्या बात है कि मैं सेकड़ों बात इस तरह के लोगों पहले मिल चुका हूं और राश्पतियों और प्रधान मंत्रियों से तो मिलने का व्यक्तिकत में थे सर्दोस्ति थी लेकिन इस मुलाकात के बारे में गलत फहिमी इसलिए फैलिए कि नरेंद्र मोधी का मैंने बहुत डट के सिंग से किया नरेंद्र मोधी 2013 दिसंबर में जब गुजरात का तीसरी बार चुनाव जीते तो मैंने उस वक टेलिविजिन चैनल मधुजरा नकीन नरिगनुएरर को लेकिन आपने ची रही खीनाव सभीनुद्र संग ने उस को स्विकार किया पाचपा ने उसके पहले मैं ने कहा लिखा और लगातार वहतार सभाव में भी यॉखने के उपस्तिति ताल खौटुरा स्टेडिमा जो बहुता था उसमें एन डरेद मोझी को प्रथान मंत्री बनने दुनिया के कोई ताकट रोप जो काुट जिसको प्रथान मंत्री बननाने के लिए हमारे वर्तमान प्रथान मंत्री हमारे मित्र मनमोहन सिंग जी द्रप्रतिक्यों, सोहिया जी द्रप्रतिक्यों, अपने कर्मों से, भला उसको प्रधानुत्री वनने से कौन रोख सकता है, तो जाहिरे ये माना गया कि आप करीबी है, लोगों ने ये माना कि डॉक्टर वे दी और संग का भी जहां तक सवाले, मझे छुप प्रता सा लिए उनके दर्शन कहता है, बाद में दिल्ली चला है, जब भी दिल्ली आते थे बरावार मिंट होती है, उनके बाद देवरज जी, देवरज जी बने उसके बाद, पहली बार वो इंदोर आय जून में, तो राहुल बार्पुते, जो नई दुनिया के प्रधान संबाद एकते हैं, उन्होंने मुझे और राहुल जी को, दोनों को रामबाग में खाने के लिए उड़ाएं, और देवरज जी को मैंने बहुत सी बाते हैं विस्तार से कहेंगी, ये काम आपको करने चाहें, और उनकी इतनी क्रभा, इतना उनका अरद निर्मा, कि मेरे सारे प्रस्ता उन्होंने स्विकार की और लागू की, और उसके बाद भी जितने सरसंचालक हुएं, सबसे मेरा निकट संबन रहा है, लेकर मैंने लोगों को ये जवाब कि इसी तरह से, कॉंग्रेस के जो नेता हुए, इंदी राजी, नर्सिंग रावजी, सब मेरे मित्र रहें और नर्सिंग रावजी के जमाने में, तो ये सांसर जोनोंने मुझे गालिया दी संसर, इन में से कई, मुझे डिप्री प्राइम मिनिस्टर को नर्सिंग रावजी के जमाने में, डॉक्टर वेदिक से पूछे बिना, देश में कुछ पत्ता भी नहीं हिला सकता, ये बात अतिर अंजित है, मैं इस बात को रद करता हूँ, लेकिन कहीं कहीं ठोड़ा पहुँच, इसमें सत्य है, सबसे मेरे संभने में, आपकी करीबी कांग्रेस से भी रही, आपकी करीबी संग से भी रही, राहूल गान्दी ने खुले तोर पर कहा कि आप संग के आदमी वो अप क्योंकि आपके बहाने से सरकार पर प्रहार किया गया संसद में, जो विगत में बताये, कि पत्रकार मिला, उसने टेलीचून किया, आपकी मुलाकात करवा, तो मैंने कोई नरेदर मोजी से पूछा है, और क्या नरेदर मोजी मुझसे ज़्यादा फार और अफेर समझते हैं वो मुझसे ज़्यादा विदेश निती समझते हैं, तो सरकार की कहीं कोई भूमिका नीचिया आपके पत्रकारों ने मुझसे कहा कि आप नरेदर मोजी के स्पेशल एंवाई थे, तो उसका जवाब मैं फिर दोराना चाहते हैं, क्योंकि ये जवाब सिर्क मुझके लागू वो इतियास के कहार होते हैं, वो इतियास की पाल्की को ढोते हैं, उस पाल्की का निर्मान होते हैं, उस पाल्की का निर्मान होते हैं, उस पाल्की को दिशा हमें, विदेश निती हम बना करें, उस विदेश निती को ये लागू करें, ये और हमारे अफसर लागू करें, हम अंतरवृम्स का इंवाइब का हमें एन्वाइब होने की जरूरत क्या है हम को जडरूरत जिए हम किसके खहें आप कहना एचार है कि आप चिन तक विचारक हैं और विचारक जो होते हैं उनकी अलग भूमी का होती है विचारक की तासक पर्मान बंग से बढ़ी है मैं यह जानना चाहता हूँ कि इस मुलाकात के बाद संसद में जो हंगामा हुओ अपनी जगे टेलिविजन चैनलों पे तमाम हंगामा हुओ अपनी जगे लेकिन बहुत सारी जगों से आवाज भी आही कि डॉक्टर वेद प्रताफ वेदिग्गी पर राश्ट द्रोग का मु जिन्हों ने यह कहा कि वेदिग्गी ने राश्ट द्रोग किया है मेरे मुझसे तो कुछ बोलना अच्छा नहीं लगता है लेकिन उन्होंने कितना गंभीर अपरात किया है यह वह जान, वह जान, वह जान, वह जान करे एसे सब मामलों में मेरी रक्षा भगवान ने बड़ी चिरंत अंशाष्वर बात देते हैं कि तुम किसी भी घटना के कारण में उतर गया है जिसे फिलोसोफी में लोग व और कॉजिशन के कि इसका कारण क्या है कि किन लोगों हैं क्यों कहीं है कि वेदिक ने राश्ट द्रोग किया है यह लोग जिन्हों ने यिसा क तो मेरे परम मित्र क्या भक्त है। हमने अपने वेब दुनिया के पाठक हैं शूता हैं दर्शक हैं और अडियो विडियो मीडियम हैं। उनसे भी अपने Facebook पेज के माध्यम से कुछ सवाल किये हैं। कि आप वेदिक तो वो भी पूछ रहें कि देश के सबसे वड़े आतंकवादी से आखिर आखिर आपकी मिलने की जरुवती कहती। वो हमारे देश का दुश्मन है और हम उससे मिलने की बजाए उसको निस्तानबूत करने की योजना बनाएं बजाए कि उससे बात करने की। मैं मिलके उसको यहां अपन राश्ट्पती बनाने किया है। दावत दे रहा है। मैं उससे कह रहा है, तो हमारे रक्षामंत्री बनाएं निया है। मैं उससे कह रहा है था कि आओ तुम हमारे प्रदानमंत्री को ओडाखो ने किसलिए कहा है। उन लोगों को यह सोच माचाए अपने से प्रसुनों था. यह पाठाक है जो पूछ है। और मार्धंडे काड़जूने जो कहा, कि नभ्मे प्रतिशत लोग मूर्ग होते हैं आप नहीं मानता है लेकिन नभ्मे प्रतिशत लोगों का समय नहीं пाहिकता है तो कारण भाए कि वो खोच करें तो आपने जो प्रश्नी किया, जिन लोगों ने मुझका अरोब लगाया, मुझे खुरोध बिल्कुल लिया, आपने देखा होगा, उस दिन में जो जवाब दिये, मैंने दरता पुर्वक जवाब दिये, लेकिन मेरे चेहरे पर हमेशा कोई तनाव नी था, मुस्कान बंग र उनको ये पता नहीं कि पत्रकार का दाई तो क्या है, उनको ये पता नहीं कि पत्रकार का दाई तो क्या है, उनको ये पता नहीं कि एक पॉलिसी वेकर का दाई तो क्या है, आप मुझे ये बताएं, कसाफ से, बंबई के जज ने, बात क्यों कि उसको फासी को नहीं लटका ह कि जब और रहे हैं अपनी गुए मेरे हैं उसका सोच को थी इसने मारा हमारे हैं लोगों को और रिसको भी मानना चाहिए इससे बात क्यों होना चाहिए अपको खाल largely और मारे। आपको अर्ब हमने खर्श करने लिए दे रखा है कि आप 10 साल तक बेठे हुए सरकार चला के रहे, और भगले जाकते रहें, मख्यावी नहीं मारे तो यह अदमी भी में भी सके हैं। आप काहें कि सरकार है। वो आम जनता में वो गुस्सा है कि हम वो पुर्शाग क्यों ने दिफा पड़ा है उसको ये लगा कि ये एक प्रधान मंत्री के खास आदमी है उससे मिल क्यों आए तो उनका गुस्सा जाय से उसको मैं गलत नहीं कहता हूं लेकि उनको समझानी कोशिस करता हूं इसलिए हम च अनिशित तोर पर एक आतंगवादी से मुलाकात ग्लैमर की बजाए चिंता का विशे होनी चाहिए कि आप उस आतंगवादी के साथ भारत कैसे डील करें जो महां पर इतनी कड़ी सुरक्षा में पना पाकर रहता है हम दाउद इबरहीम के लिए कहते हैं कि उसका पता सब को पताये लेकिन हम उसे नहीं पकड़ पाते हाफिज सहीद को पाकिस्तान बना आपकी इस पूरी आत्रा में दो मुद्दों पर क्योंकि हमारे पास और भी दो एक सवाल हैं और हम चाहते हैं कि बात अपनी पूरी करें दो बातों को लेके विवाद हुआ हाफिज सहीद के मु मिलाकर एक विधान तो आप बहुत सारे लोग ये मानते हैं कि कश्मीर जिसकी एक इंच भी जमीन हम किसी को देने को तैयार नहीं है बलकि हम मानते हैं कि कश्मीर का हमारा वाला जो हिस्सा है वो भी पाकिस्तान ने कबजा कर रखा और उसको लेकर इतना विवाद और राश्वाजी रवाईया क्या है कि पाकिस्तार हमसे पूछे कि हमको कश्मीर कब दोगे उसके पहले हमें उसके पूछना करें तुमने जो फोच के और सेबुटेश के जन्ये जो कश्मीर हमारा हुआप रखा है को कब दोगे ये बात में 20 यो बार भारत में तो लिख चुक कि पाकिस्तान के अंदर बैठके उनके स्ट्रेटिजिक स्ट्डीज इंस्टिट्लों के उनकी फोच के जो थिंक टैंक से उनमें उनकी सरकार के जो थिंक टैंक से उनमें उनकी यूनिवर्सिक्समें उनके टीवी चैनल्स पे ये बात कहने वाला अखिला भारत की किसी यह बोगता हूं। तो आपने यह क्या सुझा हुआ हुआ टी वी पर दे दिया। यह ने उनसे कहा, कि देखिए मैं क्या चाहता हूं, कि यह कश्मीर एक ही है। आपका जो च्छिना हुआ कश्मीर, यह मकबूजा कश्मीर इसको बोलता है। कैसे से तू बना कि दून कश्मीर की एक हो की दोनों क प्रिश्मुर्य का मुशंद्य है। दोनों कश्मीर लग-ते का राज्च्छपुन ऐक हो जाए। दोनों कश्मिर में आवा जाई बिलकुर खुली होनी चाहिए और ये कब बनेगी जब मेरा एक में बड़ा धांचा जो मैंने तेगार किया है पूरे आरिया वर्द का जिसको मैं ब्रहत दक्षनेशिया पूरता हूँ कि जिसमें आज के सार्क के आठ देश उसमें बर्मा और इरान जोड़ो दस होगे पांस सोवियत सेंट्रल इस्या के पुराने रिपब्रिक्स किरिजिस्तान ताजिकिस्तान अजवेकिस्तान उसको वेदिशी सब्स्क्राइब नहीं कर रहे ना आरिया वर्द की बात अगर पा पंडितों का विस्थापन कश्मेरी पंडित नाराज होए आपके बयान से आप मिला देंगे तो इसका मतलब आप उसके मुस्लिम आधिपत्ति को विस्थापित करेंगे बड़ी बात से अगर आप कश्मेरी बात को अलग करेंगे उसकी किमत दो कोड़ी मिल नहीं इसलिए बड़ी बात कि संदर्मनों उसको समझना जोगा और उसमें मौरिशस को भी जोगना इस तरह से जोला देशों का है जब एक महासंग बनेगा आर्थिक महासंग इसमें पासपोर्ट नी होगा वीजा नी होगा आने जाने के पूरी सुधा होगी कोई नागरी कहीं कोई संपत इसके हमें गरार्ति खरी सकेगा इधर से अधर जा सकेगा बश सकेगा और एक हम लोगों का समान कॉट्टो डिशन होगा महासंगी हम सब एक समान राच्षपति होगा इसी तरह से जो हमारे हैं प्रांतों को सौयक्त थता है भारक सी वही सौयक्त को ते लगे है क्शमीर को करन होता है यह मेरा एक सपना है और इस सपने को बड़े बड़े प्रेक्षमें में रखा है आप देखें कि उस इंटर्व्यू में में यह कहा है कि कश्मीर को अगर आप भारत से अलग करने हैं तो कश्मीर जिंदा रहनी पाए यह बात आपने कही है और उसके तीन कारण में कश्मीर क में गए राजनही अर् drone के अर्थी करने कर अमेलिक तीन कारण ऐसे हैं कि श्वीर एक्षंधन जिंदा रहा करता आप पूरा दक्षिने इसे में कुराण औरो सो ग मक्तोंजिटन को इसे heartbeat इन जोडता धने कृर्फशिटन को अभामा में महान होगी की अचल्युकर तो इसलिए क्या दोनों को एक कर देने से ये खत्रा नी पड़ेगा कि पाकिस्तान का उसका कबजा और ज्यादा मजबूती से स्थापित हो जाएगा हमारे वाले हिस्से पे एक करने की बात कब हो गगा कबजे की बात शुरू करेगा पाकिस्तान की लोग इतने मुर्ख है कि करने की जब पाकिस्तान की बात करेगा मगूजा को मुक्त करने की बात करेगा तब आगे बढ़े और जो कश्मीरी पंडितों का विस्थापन हुआ है उसको आप आपकी यूजना में कहां देखते हैं तो सब एकदम वापस जाएं क्यों नहीं है उनको वाँ जाना चाहिए जाना चाहिए यह में भारत सरकार से कहता हूँ भारत के प्रदांत्रियों से कहता हूँ कि पंडितों कर नहीं आपको ऑ नु गोगना कश्मार्वी 370 के बारे मुझे एक हाना है, 370 है कहां? 370 है क्या? किसी मानूम है 370 क्या है? हम आजा के जमीन नी खरी सकते 370 सेकड़ो बार सेवोटेज होटे 370 की डोगी पिटना कोई फायदेवन है नहीं मेरा कहना अमर उब्दल्ला तो लेकिन उसको बहुत बहुत कहते हैं कि जिस दिन आप 370 हटा देंगे उस दिन जितना कश्मीर आपके पास है वो भी चला जागा, इतना गंभीर भयान है उनका अलग जंडा है अलग जंडा देश के कानून सीधे सीधे उन पर क्यों लागू नहीं हो जब तक उनकी विधान परिशत की मन्जुर यह सब राजनितिक बाते हैं देश के कानून सब वहां लागू होते हैं 370 सिर्व नाम कितनी है उनका अलग जंडा नहीं है जंडा में अलग बना की लगानू तो क्या है यह तो खलत है एक ही देश में अलग पुष्ण है उसे इतना ती प्रशन है हम वहां पर वजजी तिरंगे के जंडे को जब अपमानित किये जाने के द्रश्य देखते हैं अलग जंडा होना ही क्यों चैना वो तब जो बन गया डिप्लोमेसी में राज़नी ती गलती थी यहां उसको जो जवारलाल नहरू को सोचा उनों जो ठीक संजाए शेख अप्डिवला के जरीए जो काम लोने करा उसको बाते मान ली मान ली पर अब तो हमारे पाक उसका कोई महतु नहीं तो यह राज़नीतिक मज़गूरी क्यों है हमारे जो गैर महतु पूंटी नहीं है उनको बड़ा मुद्दा बना के जखले क्यों खड़ा करना है पर मद्दप्रदेश का अलग जंडा नहीं है अपिकार पर उसकी लड़ाई मैंने लगी नवीन जिंदन ने इस होदेगो उठाया उसकी अध्यष्टा मैंने कहा और तम मैंने कहा उन्हों कहा कि ये मामला सुप्रीम कोड में सब जूड़ी से आप बोलिये मद्देश में किसने कहा है किसने कहा है उज अपने इलेक्शन क कि कोर्ट सबसे बड़ी कोर्ट मैं सुप्रीम कोगेरे से ड़ता नहीं हूं सब मेरी जी से लोड़ मेरे पढ़ाई हुए लड़के जो जज बन जाते हैं सुप्रीम कोड पहुंच जाते हैं हाई को पहुंच जाते हैं मैं इनको बताना ठीक रास्ता बताना मैं अपना धर्म जो बहुता हुए यह बारागां समेन हो कि अगे। आपने तिरंगे के लड़ाई लड़ी में, सवाल पूछ रहा है, तो आप मानते हैं 370 जैसी है वैसी रहे कोई दिक्कत नहीं? 370 में धरा के है मेरा कहना है उसमें जो बाते अभी कश्मीरियों के विकास में अड़े आते हैं, उनको अच्छा देना चाहिए कश्मीरियों का हमको अधिक से दिक विकास करना चाहिए, कश्मीरियों को अधिक से दिक सुझा देनी चाहिए, कश्मीरियों को अधिक से दिक संतोष देना चाहिए और उनको असलियत बतानी चाहिए, कि पाकिस्तान की कश्मीर का क्या है आपको अगर अनुमत की दें तो में एक मिलिट में और बहुत मगदा आप पर दो सवाल और दो मुद्दे वारा मेरे पास पहली बार जब पाकिस्तान गया तो जनरल जिया उल्हक के उस्तार है पाकिस्तान का लग्मत पूरा विदेश मत्रा तो बड़े से बड़े अफसरस सब वहाबिराज मान थे बड़े निटाबिव राज मान थे उनके बीच मैंने कहा एक ब्रिगेडियन नूर हुरसें थे उन्होंने इंदिराजी के लिए अपती जनक बात करें, तो मैं फिर उम्रों में बड़े थे, उन्हें डाटके उनको काम, उनका हमारे प्रदानमंत्री के बारे आप ऐसी बात करेंगे, तो मैं आप से भी सख जवाब आपको भी याद रहे, आप मेरे बुदूर गें, लेकिन कि में वो लियाद नहीं करते हैं, तो मैं बोले, आप सिर्फ अच्छा एक सवाल के जवाब दीए, कि जो कश्मीर आपके कबजे में मगभूज आए, वो आप हमें क्यों नहीं दे लिए, तो मैंने का, अगर मैं प्रदानमंत्री हूँ, अभी इसी बाद, तश्तरी में रख कि मेरी लड़की की शादी, अगर मैं आपके लड़के करना चाहूँ, लड़की वाला हूँ, कि मेरी लड़की वहां भूगी तो नहीं मरेगी, आपके घर में जाके भीग तो नहीं मागेगी, सोने के लिए उसने जगे भी हैं कि नहीं, पहनने के लिए कपड़े भी हैं कि ये कश्मीरी की दिखिवी किताब जो उन दिनों चपी थी उनिन सो किरिया से, मैंने का ये वो किताब, अंग्रेजी में चपी और उर्दू में चपी पढ़िया, क्या लिखा अब श्ता, कि पूरे कश्मीर को हमारे लोग, पंजाबी लोग जाते हैं, गर्मियों में पूरे अब जाते हैं, हमारा कश्मीर हम आपको कैसे देए, आप के कश्मीर को आपने विश्या जे वाला, आप हमारी मादेनों के साथ वही करेंगे, जो यहाँ, आपकी मादेनों के साथ आप करते हैं, ठेरो, इनका ये बिल्कु गलब बात है, अबजाए इसके तो हमको आपका हमारी सेना हमार उप गई और वो लाइन अप कंट्रोल बने की, ये पूरे भारत में कहने वाला सिर्फ एक आदमी, वो आपके सामने बेट है, और किसी की हमत नहीं है कि पाकिस्तान में जागे बात है, चलिए हाफिस साईद के मुद्दे पर हमने बहुत तफसील से बात की ह हमने कश्मीर के मामले में वैदिक जी क्या सोचते हैं ये भी उनसे पूछा है